तो वैदिक गणित के अंदर मूल संकल्पनाएँ यानी जोड़ बाकी गुणा भाग, इनका हमारे कोर्स में है। वर्ग करना, घन करना, वर्गमूल और घनमूल, ठीक है ना? बहुत ही कम है, इतना सा ही है। और इसमें से जो हटाया वो है वैदिक गणित पर आधारित समीकरण को सरल करना, वो हमारे हटा दिया। समीकरण अब नहीं है, पहले समीकरण भी थे। तो मैं आपको इसमें से एक एक करके आपको समझाऊँगा, आप इसको समझते जाएँ। पहले तो आपको जो मूल संकल्पनाएँ हैं उसके बारे में आपको बताऊँगा कि मूल संकल्पनाएँ कौन सी होती है। जोड़ बाकी गुणा भाग ये। तो सबसे पहले मैं आपको योग करना सिखाता हूँ, जोड़ करना सिखाता हूँ कि जोड़ कैसे करेंगे, ठीक है ना? तो बहुत ही आसान है जोड़ करना, वेरी इजी। जैसे देखिए आपको तरीका समझना है, एकाधिकेन है कि एक न्यूनेन है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना? तरीका आना चाहिए। अब जैसे आप, मैं आपको एक सिंपल जोड़ देता हूं ऐसे, ये यूँ है जोड़, ऐसे कोई ये जोड़ है, कितनी भी बड़ी ले सकते हैं, ये एक जोड़ है, कितनी भी बड़ी लीजिए, योग करना है इसका बहुत ही आसान तरीके से इसका योग हो सकता है। योग में ये ध्यान रखना, दो अंक आते ही हासिल आगे लगा देते हैं, जो अंक आगे है ना उस पर हासिल लगा देते हैं। दो अंक का मतलब दस, और दस से बड़ा अंक आते ही हासिल जोड़ देते हैं। अब जैसे इस नौ और सात को जोड़ा, ये नौ है और ये सात है, तो देखिए नौ और सात को अगर जोड़ते हैं तो नौ और सात को देखिए कैसे जोड़ते हैं, सिंपल जोड़ है, दो अंकों की है, नौ और सात सोलह, सोलह होते ही देखिए दो अंक आ गए। अब दो अंक आ गए तो एक यहाँ हासिल जोड़ देते हैं, इसको हासिल बोलते हैं और वैदिक गणित में इसको एकाधिकेन बोलते हैं, एक अधिक करना। वैदिक गणित है वो मूल रूप से वैदिक से ली हुई है, वेदों से ली हुई है और वेद सारे संस्कृत में लिखे हुए हैं, इसलिए इसकी भाषा भी ज्यादातर संस्कृत में ही है। एकाधिकेन ये संस्कृत का शब्द है, बाकी एक अधिक, एक अधिक कर देते हैं, ठीक है ना। तो एक अधिक यानी ये जो सोलह है तो एक को यहाँ से हटा दिया और एक हासिल आगे कर दिया, पीछे छह बच गया। अब छह को यहाँ नौ में जोड़ेंगे, ये छह है, इसको नौ में जोड़ेंगे तो ये पंद्रह हो गए, यानी फिर दो अंक आ गए। तो फिर ये एक हासिल यहाँ हासिल चला जाएगा और इस तरीके से जो है वो इसमें ये नौ और छह पंद्रह और फिर पाँच आगे जुड़ेगा इस पाँच में, ये पाँच है ना, इसमें जुड़ेगा। तो पाँच और पाँच फिर हो गए दस दस में से ये एक हासिल की यहाँ पर चली जाएगी, ठीक है ना, पीछे ज़ीरो बच गया, वो ज़ीरो सात में जुड़ेगा तो सात, यानी वो सात एक ही अंक है, सात को चार में जोड़ा तो ग्यारह, और ग्यारह में से ये एक हासिल यहाँ पर, जिसको अपन कहते हैं एकाधिकेन आगे करना, एकाधिकेन को आगे वाले अंक पर लिखना, ये जो ऊपर एक डॉट लगाया गया ये एकाधिकेन को प्रदर्शित करता है। तो एक यहाँ आ गया आठ के ऊपर, एक पीछे बच गया यहाँ, तो दो अंक होते ही आपको एक हासिल आगे कर देना है, जो अपन हासिल करते आए हैं। इस हासिल को वैदिक गणित में एकाधिकेन कहते हैं, एक अधिक कर देना आगे वाले पर। अधिक का मतलब ऊपर डॉट लगा दिया तो वो एक अधिक हो गया, जैसे पाँच के ऊपर एक डॉट लग गया तो ये छह हो गया। जैसे आप लिखते हो सात ऊपर डॉट, तो इसका मतलब ये आठ है, एक अधिक हो गया, ऊपर एक हासिल जुड़ी हुई है, ये एकाधिकेन। अब इसको आठ में जोड़ेंगे तो ये पाँच नहीं है, पाँच के ऊपर बिंदी है, एक डॉट लगा हुआ है, तो ये छह हो गए। अब आठ और छह होते हैं चौदह, और चौदह में से आप देखिए ये एक हासिल आगे चला जाएगा और चार आगे जोड़ देंगे, सात में चार जोड़ेंगे ग्यारह, ग्यारह का फिर एक यहाँ पर, फिर एक आगे जुड़ेगा, तो आठ और एक नौ, नौ में एक जुड़ेगा दस, दस की एक हासिल आगे आ जाएगी, पीछे ज़ीरो, ज़ीरो को देखिए चार नहीं ये पाँच है, ऊपर एक लगा हुआ बिंदी, पाँच में ज़ीरो जोड़ेंगे तो वो पाँच ही रहेगा, पाँच को आगे जोड़ना है, ये आठ नहीं, आठ के ऊपर बिंदी है, नौ, नौ और पाँच चौदह, चौदह का एक यहाँ और चार ऐसे, तो ये चौदह आता है, तो ये एक हासिल में चला जाएगा, पीछे चार बचेगा वो यहाँ पर लिखते हैं। तो ये एकाधिकेन, इसका मतलब एक अधिक कर देना आगे वाले को। अब आगे जोड़ते हैं, देखिए ये सात और ये पाँच नहीं है छह है, तो ये हो जाएगा तेरह, तो हासिल की एक यहाँ चली जाएगी, तीन आगे जुड़ेंगे, तीन इसमें जुड़ेंगे, ये है सात, सात में तीन जोड़ेंगे दस, तो ये आगे एक बिंदी चली जाएगी, आगे ज़ीरो जुड़ेगा इस चार में, तीन के ऊपर बिंदी है चार, चार में ज़ीरो जुड़ेगा तो चार, फिर चार को आठ में जोड़ते हैं बारह, बारह दो अंक हो गए तो एक बिंदी यहाँ पर लग जाएगी, दो आगे जुड़ जाएँगे, ये है दस, दस में दो जोड़ दिए बारह, तो एक यहाँ पर आ गया, ये दो, दो अंक आते ही आगे हासिल चला जाएगा। बारह आया तो बारह में से ये एक बिंदी आगे चली गई, पीछे दो ऐसे, यानी हासिल के लिए लास्ट अंक तक इंतज़ार नहीं करना है, जहाँ भी दो अंक हो जाता है वहाँ हासिल जुड़ जाएगा। अब देखिए यहाँ आगे ये चार है और सात के ऊपर बिंदी यानी ये आठ है, तो सात और आठ नहीं चार और ये आठ बारह, तो ये एक आगे लिख देंगे, आगे बारह, बारह में से एक यहाँ लिख दिया तो दो आगे जाएगा, ये है नौ, आठ के ऊपर बिंदी लगी हुई है नौ, नौ और दो कितने होंगे नौ और दो? नौ और दो ग्यारह। ग्यारह होगा तो ये एक ग्यारह तो एक यहाँ पर चला जाएगा, फिर इसमें एक जुड़ जाएगा। ग्यारह में से एक हासिल यहाँ गया, एक यहाँ आगे जुड़ेगा, चार और एक पाँच। अब पाँच इस दस में जोड़ना है, ये नौ नहीं है, नौ के ऊपर बिंदी है तो दस दस में पाँच जोड़ेंगे तो पंद्रह तो एक तो यहाँ आ जाएगा, फिर पाँच आगे जाएगा। पाँच इस पाँच में जुड़ेगा तो ये एक यहाँ आएगा और यहाँ ज़ीरो आएगा। ये यहाँ पर चार नहीं, पाँच है, पाँच में पाँच जुड़ा तो दस हो गया, दस का एक हासिल आ गया और ये ज़ीरो नीचे आ गया। ठीक है ना? अब ये आगे जोड़ लीजिए, दो और दो चार इस तरीके से। तो ये एकदम आसान होती है किस तरीके से एकाधिकेन, जिसको हम हासिल बोलते हैं एकाधिकेन को। तो अपन पहले जो अपन जोड़ करते थे यहाँ नौ और सात, सोलह सोलह और नौ, पच्चीस ऐसे पाँच, तीस तीस सैतीस चार, इकतालीस फिर हासिल का यहाँ एक और चार यहाँ आगे जोड़ते थे। तो अब वो ऐसे नहीं करना। अब आपको हर जगह दो अंक होते ही हासिल जोड़ देना, दो अंक होते ही आगे हासिल जोड़ देना, ये तरीका होता है जोड़ का। अब देखिए आपको एक और जोड़ बताते हैं, ऐसी की ऐसी। ये तो एक तरह की जोड़ हो गई। अब एक तरह की जोड़ आपको और बताते हैं। देखिए ऐसे ऐसे ये जोड़ है। अब इसको जोड़ना है तो बड़े आराम से जोड़ लेंगे। देखिए कैसे जोड़ेंगे। ये इसको मैंने कहा ना सात में छह जोड़ेंगे तेरह। अब तेरह हो गया तो ये दो अंक हो गए, एक और तीन दो अंक, एक को हटा देंगे ये हासिल, आगे तीन जाएँगे यहाँ। अब तीन किसमें, आगे वाले में, इसमें पाँच में जाएँगे, आठ हो गए, आठ हो गए तो अभी तो एक ही अंक है, आठ, आठ में फिर ये नौ जोड़ेंगे सत्रह, तो सत्रह होते ही ये एक हासिल का यहाँ चला जाएगा, ये हासिल का बिंदी यहाँ लगा दी, और सात बच गए, और सात को फिर यहाँ जोड़ेंगे चार में, सात को चार में ग्यारह हो गए, ग्यारह का देखिए ये एक तो हासिल में जाएगा यहाँ पर एकाधिकेन कर देगा और पीछे एक बचेगा ऐसे। तो ये प्रैक्टिस से थोड़ा होता है फटाफट, प्रैक्टिस नहीं होती है तब गड़बड़ होता है। अब इसके आगे जोड़ करते हैं, सात के ऊपर बिंदी लगी हुई है, आठ है और ऊपर छह, आठ और छह चौदह, अब चौदह हो गया तो ये एक हासिल आगे चला गया। अब आगे चार जुड़ेगा इस सात में, सात और चार ग्यारह, ग्यारह में देखिए फिर एक यहाँ चला गया, पीछे एक बचेगा और ये ज़ीरो के ऊपर एक बिंदी है, एक और एक दो, दो और ये आठ के ऊपर बिंदी है तो ये नौ, नौ और दो ग्यारह, तो यहाँ एक हासिल आ गया, एक यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए ये हासिल होता है वो यहाँ आगे आ जाता है, जिसको एकाधिकेन बोलते हैं, एक अधिक करना।
अब इनकी जोड़ करते हैं सात और ये आठ नहीं, आठ के ऊपर बिंदी है नौ, तो सात और नौ सोलह, तो सोलह में से एक यहाँ गया, आगे छह जाएगा, ये छह इसमें जुड़ेगा, ये नौ है, आठ के ऊपर बिंदी है, नौ और छह पंद्रह, तो पंद्रह में से देखिए एक यहाँ गया और फिर पांच आगे जुड़ेगा तीन में, आठ होगा, आठ और ये आगे है दस, नौ नहीं है, नौ के ऊपर बिंदी है दस, अट्ठारह, तो यहाँ बिंदी लग जाएगी और यहाँ आएगा आठ। अब इनकी जोड़ करनी है आठ, ये नौ के ऊपर बिंदी यानी दस, तो आठ और दस अट्ठारह, अट्ठारह का एक तो यहाँ लिख दिया और आठ आगे जुड़ेगा, सात के ऊपर बिंदी है आठ आठ सोलह, फिर आगे छह जुड़ेगा, छह और चार दस, एक यहाँ आगे जीरो जुड़ेगा, ये पांच के ऊपर बिंदी छह, छह में जीरो तो ये छह, और आगे ये तीन आगे ऐसे। तो ये आपकी है योग करना, वैदिक गणित से योग करना, एकाधिकेन एक अधिक करके, वही एकाधिकेन को हासिल बोलते हैं, हासिल जोड़ देते हैं, दो अंक आते हैं हासिल जोड़ देते हैं। तो ये जिसको भी समझ में नहीं आया हो आप बोल सकते हैं, पूछ सकते हैं, आप कहें तो एक आध उदाहरण मैं आपको और दे सकता हूं कि साहब ये आपको कहीं भी समझ में नहीं आया हो तो बोल दीजिए, और नहीं तो मैं आपको ये जोड़ के दो मैंने बताई है, अब मैं जोड़ एक आपको देता हूं कि आप इसको किस तरीके से करेंगे। ये आपको होमवर्क के लिए करनी है। ये योग आप करना, ठीक है ना, होमवर्क के अंदर। एक आपको जोड़ और दे देता हूं। विधि आनी चाहिए मेन चीज, और कुछ भी नहीं है। ये योग तो दो मैंने बताया, दो आप कर लेना। जोड़ का तरीका आना चाहिए कि जोड़ किस तरीके से करते हैं, मेन चीज यही है, बाकी कुछ भी नहीं है। आपको अगर तरीका आ गया मतलब आपको सब कुछ आ गया। तो ये योग करने की विधि आपको आनी चाहिए, वैदिक गणित से किस तरीके से जोड़ करते हैं वो आपको आनी चाहिए। कहीं भी आपको अगर कोई डाउट हो आप मेरे से पूछ सकते हैं कि सर ये यहाँ पर वैदिक गणित से योग मुझे समझ में नहीं आया, किसी को भी कोई भी डाउट हो तो।
तो ये आज के लिए इतना सफिशिएंट है। अगर आपको इससे ज्यादा अगर अगर घटाना भी इसके साथ बता दिया तो आपको कहीं कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए आज सिर्फ आप जोड़ की प्रैक्टिस करें, या आप अपनी मर्जी से भी कोई संख्याएं लिख लें और फिर उसकी जोड़ कर लेना, और जोड़ करके और फिर आप जैसे अपन करता है उससे देख लेना, उत्तर मिला लेना, उत्तर मिलता है मतलब सही है, उत्तर नहीं मिलता है मतलब गलत है। अपन जिस तरीके से कर रहे हैं अभी उस तरीके से वापस करके देख लेना कि उत्तर दोनों के एक जैसे आने चाहिए, वैदिक गणित से कर रहे हैं और वैसे कर रहे हैं, तो ये आप मर्जी से लिख करके और मर्जी से चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके।